नमस्कार न्यूस्क्रिक के डेली राउंड अप में आपका स्वागत है आईए नज़र डालते हैं आज की सुर्कियों पर बिहार के हर मद्दाता पर 25,000 रुपे का कर्ज है बिहार की आम जनता किसको चुनना चाहती है परोना अपडेट देश में पिछले 24 घंटों में 45,148 नए मामले 480 मरीजों की मौत 26 नवंबर को देश व्यापी हर्ताल के लिए तयार है मद्दूर दिल्ली में असंगटित मद्दूरों को एक जुट करने पर है जोर बिहार में सत्तरूट जनता दल यूनाइटिड भारते जनता पार्टी गडबंदन द्वारा वित्त के कूपरबंदन के सपश संकेद इस बात से मिलते हैं कि राज्य सरकार बहानक कर्ज में हैं इस साल की शुरुआत में यानि महामारी से पहले पेश किये बज़ट अनुमानों के अनुसार राज्य सरकार की पगाया देंदारियों यानि कर्ज करीब एक करोड़ सतासी लाक रुपे था अब कुछ ही दिनों में राज्य के 7.29 करोड मद्दाता मद्दान करने जा रहे हैं इस प्रकार मद्दान करने वाला हर में एक मद्दाता 25,461 रुपे का कर्जदार है पिछले पांच वर्षों में इसमें 71 प्रतीशत की चौका देने वाली व्रिद्धी हुई है पिछले मह रहान मंतरी नरेंदर मोदी ने गर्फ से कहा था कि पिसले 3-4 वर्षों में उनकी अगवाई में केंदर सरकार और नितीश कुमार के नितित्व वाली राज्य सरकार के बीच तालमिल बहुत बड़ा है यहां बहतरीन काम किया जा रहा है जबकि राज्य की वित्यस्तिती पर यह डेटा दिखाता है कि बिहार पूरी तरह दिवालय हो गया है बिहार में चुनावी सरगर्मी के बीच वरिष्ट पत्रकार भाशा सिंग ने जमीनी हकीकर जाननी की कोशिश की उनकी ग्राउंड रिपोर्ट के इस पहले अंक में देखिए कि पटना में उनकी आम जनता से हुई बातचीत गरीब और मद्धेवर्ग दोनों ने आगामी चुनाव को लेकर अपनी राय उनसे साज़ा की नमश्कार मैं भाशा और इस समय मैं खड़ी हूँ बिहार की रासधानी पटना में बिहार में चुनाव का पूरा का पूरा महौल सरगर्म है प्रधान मंत्री नरेंग मोदी की रैलिया एक के बाद एक हो रही है और इसके बाद जिस तरह का महौल बन रहा है उसमें लोगों का क्या मन बना है क्या मुद्धे है चुनाओ के सबसे बड़ा सवाल इसमें हमारे सामने ये है कि यह चुनाओ बिहार की धर्टी में जो हो रहा है इसके मुद्धे क्या है लोक किन मुद्धों पर वोड़ देना चाहते हैं और इस सरकार का जो एलाइंस है जंतादल यू और भाश्पा का जिसको बढ़ा दिखाई जा रही है चुनावी सर्वों में क्या वाकई जमीनी हकीकत वही है या जो रैलिया महागटबंदन की हो रही है उसमें जिस तरह का अपार जंसमू मढ़ रहा है वह हकीकत है भिहार की धर्ती क जा बदलाव चा रही है इसकी परताल करेंगे हम आपके साथ व्यूस्प्लिक में भिहार की धर्ती पर प्रह्मतर चाही नहीं है ज जीन भी JP सास्जाण वड्यकों जाना फडर रहास मैं यहे रहास की धेँगे म्हों मीत्रम Das कमल था, उनको दूसर रहती है, तो हुआ नहीं, अभी तो मिल के चुनाओ लड़ा है, आप काफी खुश है उनसे, क्या-क्या अच्छा लगता है आपको, सव उनको बाता बनों सब ठीक है, कोई कश्च नहीं है, क्या नाम हुआ आपका, राम लंदन प्रसाद, कास्ट के हिसा अच्छा आप से क्या हुआ है, साओ, साओ जी है, आच्छा आपका, प्रसाद में जाती है, सबसे अच्छी बात आपको, मोदी सरकार में क्या लगी, तो उनको बाता बनो, सब ठीक है, नौकरी वाफी सब ठीक है, सब कुछी, मेरे जात मोधी सरकार है तो क्या हुआ? खती है तो कौकोत करया है तो कुछ नहीं थीन Okay, बूलाई ज़ती है तो क्या हो दहके है? और भी तैसने ताम लम भी नहीं हो कोने की है तो क्यों शॉट पर थेना है। जब से कुला है कर दिन होगा वुछ हुगै तेन महिना होगा अधिक अगरी जब कर दिन होगा टेनле है सभधी बेचै अधिये है कुछ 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 है तो हुए थोफ एक मज्दूरी अज़र को जाए ति क्या तब हुआ पाति वीमार था तो बुट्टे बाले बचा लेकर ने नारासन के नहीं, मेरा पाति वीमार था वो जुगाई, कोई नए साहाज का निला, कुछ नहीं, तो काईचन कर्फिन को गुजरेंजे हमी सब जाते हैं अम लोग बहुक दिखा थे मैं दूरे अलोग फिला है बफ रख दर चप लाये बिभार से बाहर काम करते थे यड़आ सरी बिभार से जोकौन लूग आया है प्रषानी अ credit में और भी रख चालगा है अलोग कर दोश्थ कhta मारश ज्यूद मा मरिद लोग काम नहीं मिल रहा है, काम करने के प्रियारना है. अभी कितना पैसा मिलता है अभी आम लोग को 300 मिलता है, 400-400. और काम तो नहीं मिलता है, तीनों समय मैजुरी नहीं मिलता है, आदमी को. जब पैसा मैंगते हैं तो काम नहीं, और पैसा कम तो काम है. यह तो होता है, अपना मनमानी करता है, हम तो यह सरकार के खिलाप हैं, कि मनमानी मत कि गड़ी वादमी के देखिए तन आपको देखेगा, आप देखेए नहीं करते हैं, सौगों में से 10% के करते हैं, 75% के सब को देखिए एक धांगली से तब सरकार हम सब कर रहा है, करते हैं, 10% के चलते हैं, सरकार से खिलाप हैं हम, आप कुछ नहीं करते हैं, सरकार सब बनता है, सब अपना मनमानी करता है, पटनर खाश्पा और नितीश का गड़ रहा है, यहां पर खाश्पा ने बहुत तगड़ी पैठ़ की बनाई है, लेकिन हमने देखा कि क्लास जिवाइड है, वो बहुत तगड़ा थी, यहां पर जो मजबूर है, उन्हें याद है कि लॉक्टाउन में, मोधी और नितीश क गलत नीतियों से उन्पर क्या आसर पड़ा, वहीं जो थोड़ा सा संपन में तबका है, वह बक्ष में बाता रहा है, लेकिन एक बास साफ है कि बिहार में इस बार चुनाओ, जन्ता अपने मुक्वे तलाशते हुए तैकर रहे है, केंद्री स्वास्त मंत्राले द्वारा आ आज लगबग चार महीने बाद करोना से रोजाना होने वाली मौतों का अकड़ा 500 से नीचे आया है, यानि पिछले 24 घंडों में करोना से 480 मरीजों की मौत हुई है, साथ ही इसी बीच करोना से पीड़ित 69,105 मरीजों को ठीक किया जा चुका है, और कुल एक्टिव मामलों में 14,400 37 मामले कम हुए हैं, देश में अब करोना के मामलों की संक्या बढ़कर 89,969,969 हो गई है, जिन में से अब तक 1,19,004 मरीजों की मौत हो चुकी है, स्वास्त मंतराले की ताज़ा जानकारी के अनुसार, रिकवरी रेट में आज 0.23% की बढ़ उतरी के साथ, रिकवर 53,717 हो गए हैं, आइसी एमर द्वारा जारी आकड़ों के अनुसार अब तक 10,34,62,778 सैंपल्स की जाच हो चुकी है, जिन में से 9,49,309 सैंपल्स की जाच पिसले 24 घंटों में हुई है, देश भर में मजदूर 26 नमंबर को देश व्यापी हर्ताल करेंगे, दिल्ली में भी बड़ी संखे में मजदूरों की सड़क पर उतरने की उमीद है, देश व्यापी हर्ताल में संग समर्थित भारतिय मजदूर संग को छोड़, बाकि सबी केंदर ट्रेड यूनिनों, स्वतंतर फेडरेशन और यूनिन भी शामिल रहेंगे, इसके तैयारी लगातार जारी है इसको लेकर लगातार राजिस्तर पर सायुक्त कन्वेंशन किये जा रहे हैं, दिल्ली में बुदवार को मजदूर संगठों ने कन्वेंशन आयोजित किया, जिसमें इस बार दिल्ली में असंकटित मजदूर को इकतर करने पर विशेश जोड दिया जा रहा है, क्योंकि अस समर्थिद C2, AITUC, AIUTUC, TUCC, AICCTU, LPF, UTUC और महिला संग सेवा शामिल हुए उन्होंने एक प्रस्ताब भी पास किया News Click के Daily Roundup में आज बस इतना ही हमारे YouTube चैनल को सब्स्राइब करें साथ ही Facebook और Instagram पर हमें फॉलो करें और हमारी Hindi website को भी फॉलो करें News Click देखने के लिए धन्यवाद